द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
अध्याय ग्यारह, पृष्ठ संख्या सड़सठ।
भुट्टे
मिलकर पढ़िए। नीना के नाना बाज़ार गए। नाना खूब सारे भुट्टे लाए।
नाना ने नीना के लिए भुट्टे भूने।
नीना ने जी भरकर भुट्टे खाए। इस पृष्ठ पर तीन चित्र दिखाए गए हैं। पहले चित्र में एक आदमी के दोनों हाथों में थैले हैं और थैलों में भुट्टे भरे हुए हैं।
दूसरे चित्र में एक आदमी चूल्हे पर भुट्टे भून रहा है। उसके पीछे एक लड़की खुश होती हुई दिखाई गई है।
इस चित्र में एक बच्ची बैठकर भुट्टा खा रही है, जबकि उसके पास में एक प्लेट में नींबू और नमक रखा हुआ है। इस चित्र में दो चिड़िया भी दिखाई गई हैं। पृष्ठ संख्या अड़सठ।
नीना की नानी ने भुट्टे उबाले।
नाना और नानी ने जी भरकर भुट्टे खाए। नीना ने फिर क्या किया? आगे की कहानी बनाइए और अपनी भाषा में सुनाइए।
शिक्षण संकेत। बच्चों के साथ कहानी पर चर्चा करें, जैसे, नानी जी ने भुट्टे क्यों उबाले होंगे? नाना जी के थैलों में कितने भुट्टे होंगे? भुट्टे भूनते समय नीना क्या देख रही होगी? अगर कहानी में नीना का भाई और बहन भी होते तो क्या होता आदि। बच्चों से कहें कि वह कहानी में भुट्टे की जगह मटर रखकर अपनी कहानी बनाएँ और कक्षा में सुनाएँ।
इस पृष्ठ पर दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में एक चूल्हे पर हांडी रखी हुई है। एक महिला उसमें कुछ पका रही है। एक छोटी बच्ची उसके पीछे खड़ी है।
दूसरे चित्र में नाना जी और नानी जी भुट्टे खा रहे हैं।
पृष्ठ संख्या उनहत्तर।
इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए।
एक, इस कहानी में कौन-कौन है? रिक्त स्थान।
दो, नीना के नाना बाज़ार से क्या लाए? रिक्त स्थान।
तीन, तालिका में दी गई बातों के विषय में बताइए और कुछ वस्तुओं के नाम लिखने का प्रयास कीजिए।
आप किन-किन वस्तुओं को भून कर खाते हैं?
आप किन-किन वस्तुओं को उबाल कर खाते हैं?
कौन-कौन सी वस्तुएँ तलकर खाई जाती हैं?
कौन-कौन सी वस्तुएँ कच्ची खाई जाती हैं?
यहाँ दिए गए शब्दों में उ या ऊ की मात्रा लगाकर शब्द लिखिए।
गेह,
भाल,
कल्फी,
दध,
आल।
भट्टा।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।